Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 12th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है which is kaleidoscope, उसकी poem number 3 which is poems by Milton. और क्योंकि इस पोएम में टू पार्ट्स हैं, first the divine image and second the human abstract. तो फर्स्ट जो डिवाइन इमेज के एमसीक्यूज हम कवर कर चुके हैं। सो आज इस वीडियो में हम जो second part of the poem which is the human abstract है उसके हम Multiple Choice Questions यानी कि एमसीक्यूज कवर करेंगे। So let's begin with our first question. Question number 1, who is the poet in the poem The Human Abstract? ये जो आपकी पोएम है जिसका नाम है the human abstract, उसके पोएट यानी कि कवि कौन है? आपके सामने 4 ऑप्शंस गिवन है। जो ऑप्शन आपको लगता है सही है या मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है उसे आपको करना है एक टिक मार्क। और अगर आपने मेरे एक बार भी समरी के वीडियोस, एक्सप्लेनेटरी वीडियोस या गलती से एक बार भी अपनी एनसीईआरटी बुक खोल के देख ली होगी तो आप विद इन अ सेकंड मेरे इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं। A William Wordsworth, B William Blake, C W B Yeats या D William Shakespeare. So clearly ये जो पोएम है वो option number B William Blake ने लिखी है। So option B is the right option to this question. Book पढ़िए, वीडियोस देखिए, आंसर पाइए। Okay, next question. If we did not make somebody poor, what will not be left? अगर हम इस दुनिया में किसी को पुअर यानी गरीब नहीं बनाएंगे तो इस दुनिया में क्या नहीं बचेगा? यानी अगर गरीब है तो ये चीज़ है, और अगर गरीबी नहीं है तो फॉल क्वेश्चन मार्क वाली चीज़ नहीं है। ऑप्शन देख लेते हैं। ए पिटी यानी दया की भावना, बी लव यानी प्यार, सी डिस्ट्रेस यानी मुश्किलें परेशानियां, या डी हैप्पीनेस यानी कि खुशी। तो बेसिकली ये जो लाइन है आपकी पोएम की लाइन है, उसमें बोला गया है कि अगर इस दुनिया में पुअर नहीं हुए यानी गरीब नहीं हुए तो आप दया किस पर करोगे? आप दया किस पर करोगे? तो गरीबी नहीं तो दया भी नहीं, which means option number A pity यानी दया is the right option to this question. अगर गरीबी नहीं होगी तो और क्या नहीं होगा? दया भी नहीं होगी। तो पिटी क्या है? पिटी एक तरीके की वर्च्यू है, एक गुड मॉरल स्टैंडर्ड है। So option number A is the right option to this question. Next, which word depict emotions? कौन से ऐसे वर्ड्स हैं ऑप्शंस में जो इमोशंस यानी भावनाएं डिपिक्ट करते हैं, दर्शाते हैं? अब वो कोई सी भी भावनाएं, कोई से भी इमोशंस हो सकते हैं, गुड या बैड, कोई से भी। ऑप्शंस देखते हैं। ए क्रूअल्टी यानी क्रूरता, बी डिसीट, डिसीट का मतलब होता है फ्रॉड यानी जब आप किसी के साथ धोखा करते हो, तो ये कोई इमोशन नहीं है, ये तो आप किसी के साथ गलत कर्म कर रहे हो। फ्रॉड यानी आप कोई वर्ब है ये, तो ये ऑप्शन तो वैसे भी नहीं हो सकता। सी पिटी यानी किसी पे दया की भावना, या D both A and C. तो यस, क्रूएल्टी यानी जब आप क्रूर हो तो ये एक तरीके का आपका इमोशन है, और पिटी भी आपका एक इमोशन है यानी जब आप किसी पर दया कर रहे हो। बस फ़र्क इतना है कि ये एक नेगेटिव इमोशन है और पिटी एक पॉजिटिव इमोशन है।
तो ए और सी दोनों ही सही है, which means in combination option number D is the right option to this question. इसका मतलब यह है कि एक इंसान में पॉजिटिव इमोशंस तो होते ही होते हैं और नेगेटिव भी होते हैं। अगर आपने पोएम का एक्सप्लेनेशन देखा होगा तो आपको समझ में आएगा कि पॉजिटिव से नेगेटिव इमोशंस कैसे जन्म लेते हैं। Next, what does cruelty do? जो क्रूअल्टी है यानी जो क्रूरता है, जो ये एक नेगेटिव इमोशन है, ये क्या करता है? Options A, it plants the tree of evil in the human brain. क्रूरता एक ऐसा नेगेटिव इमोशन है जो एक इंसानी दिमाग में गलत यानी बुरी चीज़ों का, ईविल चीज़ों का एक पेड़ उगाता है यानी ग्रो करता है। Option B, it plants the tree of positivity in human brain. Cruelty जो खुद ही एक नेगेटिव इमोशन है, ये एक ह्यूमन ब्रेन, एक इंसानी दिमाग में पॉजिटिविटी यानी अच्छाई का पेड़ कैसे उगा सकता है? तो ये ऑप्शन तो वैसे भी कैंसिल हो जाता है। It spreads happiness everywhere. क्रूरता हर जगह हैप्पीनेस यानी खुशहाली फैलाती है, तो दिस इज इम्पॉसिबल। जहाँ क्रूरता है वहाँ लोगों में दुख है, तकलीफ है, परेशानी है, खुशी कभी भी नहीं हो सकती। D, none of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. इंसानी दिमाग में जो क्रूअल्टी, क्रूरता का नेगेटिव इमोशन है, एक बुरी चीज़ों का पेड़ उगाता है, क्योंकि जहाँ क्रूअल्टी होती है वहाँ पर दुख, दर्द, आंसू होते हैं, वहाँ पे ह्यूमिलिटी की फीलिंग होती है, यानी कि लोग अपने आप को दूसरों से बेहतर कभी समझ नहीं पाते। वहाँ पे एक से बढ़कर एक नेगेटिव चीज़ें बढ़ती जाती हैं, स्प्रेड होती चली जाती है। So option number A is the right option to this question. Next, which two insects are mentioned in the poem? आपकी पोएम में कौन से दो इंसेक्ट्स यानी कीड़े मेंशन करे गए हैं? ऑप्शंस देखते हैं। ए, बटरफ्लाई एंड फ्लाई, क्या बटरफ्लाई तितली या फ्लाई, फ्लाई यानी कि मक्खी। बी, स्पाइडर एंड फ्लाई यानी मकड़ी या फिर मक्खी। सी, कैटरपिलर एंड फ्लाई यानी इल्ली या फिर मक्खी, या एंट एंड फ्लाई यानी कि चींटी या फिर एक फ्लाई। तो क्लियरली आपकी पोएम में दो इंसेक्ट्स को मेंशन करा गया है, which is caterpillar and fly. दोनों ही ईविल यानी बैड का सिंबल है। और बताया जाता है कि जो ह्यूमिलिटी का ट्री है पोएम में, उस पर पत्ते यानी लीव्स किसके आ रहे हैं? मिस्ट्री के, रहस्य के, जो पूरा क्रूएल्टी को ढक देते हैं और इंसान इसको खोजने में इतना बिजी हो जाता है कि इंसान को समझ ही नहीं आता कि हमारे साथ क्रूएल्टी हो रही है। अब ये जो कैटरपिलर हैं, ये जो इंसेक्ट्स हैं, ये क्या खाते हैं? ये वो पत्ते ही खाएंगे, यानी वो मिस्ट्री के पत्ते खाएंगे। तो क्या हो रहा है, एक ईवल चीज़ से दूसरी, दूसरी से ईवल चीज़ बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि ये कैटरपिलर सर्वाइव करते हैं लीव्स पर, और जब ये नेगेटिव लीव्स खाएंगे तो वो जिंदा रहेंगे और बच्चे पैदा करेंगे, जिससे ब्रीडिंग करते करते नेगेटिविटी बढ़ती चली जाएगी। So option number C, caterpillar and fly is the right option to this question.
Next, and mutual fear brings dash, fill in the blank from the poem. ये जो आपकी लाइन है ये आपकी पोम की ही लाइन है और आपको ये ब्लैंक फिल करना है, भरना है। लाइन है and mutual fear brings dash. जो म्यूचुअल फेयर है यानी जो लोगों में आपसी डर है वो क्या लेकर आता है। ऑप्शंस देखते हैं। ए मर्सी यानी रहम की भावना, बी पिटी यानी दया की भावना, सी पीस यानी शांति की भावना, या डी लव यानी प्यार की प्यार की feeling. So as per the poem and mutual fear brings peace. जब लोगों में म्यूचुअल फेयर होता है, आपस में डर होता है, कॉमन डर होता है, तो उससे लोगों के मनों में शांति आती है। कैसे? अगर मेरा बुरा हो रहा है और मेरे दोस्त का भी बुरा हो रहा है तो मुझे पीस मिलेगा, शांति मिलेगी, ठीक है कि मेरा बुरा हो रहा है चलो उसका भी बुरा हो रहा है, तो यह ये क्या है, ये मेरे, ये मुझे पीस दे रहा है, शांति दे रहा है। जब तक मेरा सेल्फिश लव यानी मेरा स्वार्थ किसी से जुड़ा नहीं हुआ है तब तक मैं उसका अच्छा नहीं सोचूंगी, जब तक मेरा सेल्फिश यानी मेरा स्वार्थी व्यवहार जुड़ा नहीं हो। तो पीस कब है? जब म्यूचुअल फेयर है, ठीक है, उसका बुरा हो रहा है, उस मेरा बुरा हो रहा है तो उसका भी हो, मैं मेरे पैसे ख़त्म हो रहे हैं तो उसके भी चलो पैसे ख़त्म हो रहे हैं। तो जब हम ऐसा सोचते हैं तो क्या हो रहा है, लोगों के मन में शांति है, एक तरीके का पीस है। तो अगेन ये क्या है, एक नेगेटिव इमोशन है। So option number C peace is the right option to this question as per your poem. Next, the tree having the roots of humility will always bears the fruit of dash. जो ट्री पोम में जो आपको ट्री बताया गया कि जो एक ऐसा पेड़ जिसकी रूट्स, जिसकी जड़ें ह्यूमिलिटी की हैं, यानी जिस, जिस इंसान में हमेशा से ये फीलिंग आई हुई है कि मैं दूसरों से बेहतर कभी नहीं बन सकता, तो ऐसा इंसान कौन से फ्रूट्स बेयर करेगा, यानी कि जो ऐसा ट्री है वो कौन से फ्रूट, कौन से फल देगा आपको, कौन से फल देगा। सो the options है ए डिसीट के, डिसीट का मतलब होता है फ्रॉड, क्या ऐसा पेड़ आपको फ्रॉड यानी धोखे के फल देगा। बी स्वीट टेस्ट, बहुत मीठे फ्रूट्स देगा। सी डिविनिटी यानी कि गॉड से आपको कनेक्ट करेगा, आपको दैवीय फील कराएगा, स्पिरिचुअली गॉड से कनेक्टेड फील करेगा। या D all of the above, ऊपर दिए गए सारे ऑप्शंस। तो जो पेड़ ह्यूमिलिटी का है यानी नेगेटिव इमोशन से भरा हुआ है तो उसमें पॉजिटिव चीज़ कभी भी नहीं आएगी, यानी उसमें ना ही आपको कोई स्वीट टेस्ट मिलेगा, ना ही डिविनिटी, यानी ना ही आप इसमें गॉड से कनेक्टेड रहोगे। और क्योंकि ये दोनों ऑप्शंस है नहीं तो ऑल ऑफ द अबव भी नहीं होगा, यानी कि जो पेड़ ह्यूमिलिटी के जिसकी रूट्स हैं, मिस्ट्री के पत्ते हैं, क्रूएल्टी उसके नीचे ढका हुआ है, कैटरपिलर और फ्लाई जैसे नेगेटिव इंसेक्ट्स उसमें, अ, उसके, अ, लीव्स को फीड करके इंक्रीज हो रहे हैं, तो उसमें फल भी कैसे आएंगे, फल भी धोखे के ही आएंगे, डिसीट के ही आएंगे, जिनको लोग खाते हैं और हर बार धोखा मिलता है उन्हें। So option number A deceit is the right option to this question.
Next, which bird is mentioned in the poem? आपकी पोएम में कौन सी बर्ड, कौन से पक्षी के बारे में मेंशन किया गया है? ऑप्शंस देखते हैं। ए पैरेट यानी तोता, बी पिजन, सी क्रो यानी कौआ, या डी रेवन। ठीक है, पिजन यानी कबूतर। ओके, तो clearly option number D raven bird के बारे में मेंशन किया गया है। क्रो जैसी दिखती है ये और ब्लैक कलर की होती है, और ये जो बर्ड है इसको सिंबल ऑफ डेथ माना गया है, यानी कि ईवल, बर्बादी का सिंबल माना गया है। तो बताया गया है पोम में कि जो ह्यूमिलिटी का ट्री है जिसमें कैटरपिलर एंड फ्लाई जैसे इंसेक्ट्स सर्वाइव करते हैं, जिसमें मिस्ट्री के पत्ते हैं, क्रूअल्टी को ढककर रखा हुआ है, जिसमें फल डिसीट यानी फ्रॉड के आ रहे हैं, तो उसमें रहने वाले पक्षी कैसे होंगे? इसमें रहने वाले पक्षी भी नेगेटिव होंगे। क्यों? क्योंकि रेवन नाम की बर्ड को सिंबल ऑफ डेथ यानी एक नेगेटिव, एक ईवल बर्ड माना गया है, which means option number D is the right option to this question. Next, where was a tree actually growing? ये जो ट्री था ह्यूमिलिटी का, ये एक्चुअली कहाँ ग्रो हो रहा था, कहाँ पे धीरे धीरे बड़ा हो रहा था? तो जितने भी धरती के, समुद्र के जितने भी गॉड्स हैं, लास्ट में पोम में बताया गया कि ढूँढने को निकले कि आखिर ये पेड़ कौन से जंगल में, आखिर ये अनोखा पेड़ कहाँ पर है। लेकिन उनकी जो ये सर्च, उनकी जो ये खोज थी, वो सब वेन में यानी व्यर्थ की गई, बेकार की गई। क्यों? क्योंकि ये जो ट्री था ह्यूमिलिटी का, यानी जो नेगेटिविटी का ये जो पेड़ था, ये और कहीं नहीं, ये ह्यूमन ब्रेन, ये इंसानी दिमाग में ग्रो हो रहा था। क्योंकि इंसान ने अपने दिमाग में नेगेटिविटी की इतनी खिचड़ी बना ली है कि वो नेगेटिव इमोशंस अब इंक्रीज होते जा रहे हैं, मल्टीप्लाई होते जा रहे हैं। तो ऑप्शंस, इन द फॉरेस्ट, क्या ये पेड़ किसी जंगल में था? नहीं। इन द गार्डन, क्या किसी बगीचे में था? नहीं। इन द ह्यूमन ब्रेन, ये ऐसी इंसानी दिमाग में नेगेटिविटी बढ़ती जा रही थी। तो yes, option number C is the right option. D none of the above भी नहीं होगा। That means option C right option है, in the human brain. Next, which poem is written in contrast with the human abstract? अब जो आपकी poems by Blake, जो पोएम नंबर थ्री है, इसमें दो पार्ट्स ऑफ द पोएम है, एक फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट है the human abstract. तो जो ह्यूमन एब्स्ट्रैक्ट है, इसके कॉन्ट्रास्ट में यानी इसके ऑपोजिट में मिलती जुलती उल्टी बात बोलती हुई कौन सी एक और पोएम लिखी गई है विलियम ब्लेक द्वारा? सो ऑप्शंस है ए द गुड लाइफ, क्या poems by Blake का first part of the poem the good life है? नहीं। द डिवाइन इमेज, यस, जो first part of the poem है द डिवाइन इमेज ही है और उसी को the human abstract के कॉन्ट्रास्ट में यानी ऑपोजिशन में लिखा गया है। C the farewell, no. D the space heater, no, क्योंकि क्लियरली हमें हमारा आंसर मिल गया है, which is option number B the divine image. The divine image poem में वर्च्यूज बताई गई हैं, यानी गुड हाई मॉरल स्टैंडर्ड्स बताए गए हैं, which is mercy, पीट, mercy, pity, peace and love. और जो सेकंड पार्ट है the human abstract, उसमें ये बताया गया है कि ये जो वर्चूज़ हैं, जो अच्छी क्वालिटीज़ हैं, जो भगवान से मिलती हैं, ये कहीं ना कहीं इंसान अपने दिमाग में इससे नेगेटिव इमोशंस को निकालता है, ये इंसान के दिमाग के डाउनफॉल का रीज़न बन जाती है। तो फर्स्ट फॉर्म में इंट्रोडक्शन बताया गया है इन वर्चूज़ ऑफ डिलाइट का, और बताया गया है जिन लोगों के पास ये रहती हैं वर्चूज़ वो खुश रहते हैं। लेकिन सेम जो second part of the poem है उसमें उल्टी कंट्रास्टिंग बात कही गई है कि जिन लोगों के पास ये वर्चूज़ ऑफ डिलाइट होते हैं, ये वर्चूज़ ऑफ डिलाइट ही रीज़न बनते हैं नेगेटिव इमोशंस के और ह्यूमन बिहेवियर को डाउनफॉल में ले जाते हैं। यानी एनालिसिस किया गया है वर्चूज़ ऑफ डिलाइट का second part of the poem में। So option number B, the divine image, is the right option to this question. So children, we come to the end of this session. I hope आपको सारे एमसीक्यूज अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। Other than this, magnet brains ने ई बुक्स निकाली हुई है। इफ़ यू वांट, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म लिंक गिवन है, visit that form link and our team will get back to you. तब तक के लिए bye bye and take care.